Welcome dear students. अब हम करते हैं Inhibition of Enzyme Activity, इसके याद करने के कुछ Quick टिप्स, क्योंकि ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं कि जो एंजाइम की एक्टिविटी को डिक्रीज़ करते हैं। तो इसमें से ज़्यादातर जो होते हैं Drugs Drugs के फॉर्म में, Medicine के फॉर्म में यूज़ होते हैं। इनकी एक्टिविटी दो किस्म से हो सकती है मैकेनिज्म, एक तो होता है रिवर्सिबल, एक इरिवर्सिबल। इरिवर्सिबल हमारा जैसे कि डाई आइसोप्रोपाइल फ्लोरोफॉस्फेट जो कि कोवैलेंटली बॉन्ड करता है एंजाइम के साथ, तो एंजाइम की जो एक्टिविटी होती है यानी कि उसके प्रोडक्ट का बनना, उसको वो रोक देता है। किस ढंग से? इरिवर्सिबल ढंग से, वो उसको रिवर्स नहीं किया जा सकता है। ऐसे कुछ कंपाउंड्स जो होते हैं वो केमिकल वॉरफेयर में भी यूज़ करे जाते हैं। Competitive इनहिबिटर्स, अब आते हैं हम रिवर्सिबल कैटेगरी वाले इनहिबिटर्स में, जो कि होते हैं competitive, uncompetitive and non competitive. Competitive जिसमें कि हमारे मॉलिक्यूल्स जो बाहर से ऐड होते हैं या इनहिबिटर जो बाहर से ऐड होता है वो सबस्ट्रेट की तरह ही होता है, जो सबस्ट्रेट बाइंड करके प्रोडक्ट बनाता है वैसे ही हमारा जो बाहर से इनहिबिटर डाला होता है वो इनहिबिटर भी क्या होता है, उसी की तरह होता है, उसका शेप भी उसी की तरह होता है और वो उसको इनहिबिट कर देता है एंजाइम की एक्टिविटी को। Competitive इनहिबिटर जैसे कि हमारे कई एक Antibiotics होते हैं, ये Antibiotics सल्फोनामाइड Drugs जैसे, तो ये जब एंजाइम्स जिसके ऊपर ये एक्ट करते हैं, एंजाइम्स कौन सी एंजाइम्स, जो हमारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, बैक्टीरिया जब आगे को मल्टीप्लाई करता है तो उसको मल्टीप्लिकेशन के लिए डी एन ए सिंथेसाइज करना पड़ता है। अब सल्फोनामाइड जो होते हैं वो para amino benzoic acid, para amino benzoic acid जो कि इस पाथवे में यूज़ होता है डी एन ए सिंथेसिस के, उसी की तरह होते हैं। तो एंजाइम के साथ ये बाइंड हो जाते हैं, बैक्टीरिया की एंजाइम के साथ इस केस में, तो ये सल्फोनामाइड ड्रग आ जाएगा, पी ए बी ए उसके साथ जो है सबस्ट्रेट जो है एक्चुअल सबस्ट्रेट वो तो नहीं उसके साथ बंध पाएगा, लेकिन सल्फोनामाइड बच जाएगा। As a result of that what will happen, क्योंकि ये दोनों एक से होते हैं स्ट्रक्चर में, तो ये एंटीबायोटिक एंजाइम में आ जाएगा और प्रोडक्ट फॉर्मेशन नहीं होगा। तो क्या होगा एज ए रिजल्ट कि वो जो है हमारे बैक्टीरिया वो अपनी सेल को सिंथेसाइज नहीं कर पाएंगे और इस वजह से बैक्टीरिया आगे मल्टीप्लाई या रेप्लिकेट नहीं कर पाएंगे और ख़त्म हो जाएंगे, बैक्टीरियल इन्फेक्शन ख़त्म हो जाएगा। तो ये तो है रिवर्सिबल Competitive इनहिबिशन। अब इसका हम देखते हैं Lineweaver Burk जो प्लॉट आता है वो किस तरह का आता है। देखिए लाल लाइन जो दिखा रखी है विदाउट इनहिबिटर, और इसमें जब इनहिबिटर डालते हैं तो जैसे जैसे इनहिबिटर ये डाल रहे हैं हम, तो हम देख रहे हैं इसमें क्योंकि इनहिबिटर का और हमारी जो सबस्ट्रेट है इन दोनों का स्ट्रक्चर एक जैसा होता है, एक जैसा होता है, तो इसका मतलब जो वी मैक्स है हाफ सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन जिसमें कि वेलोसिटी हमारी मैक्सिमम वेलोसिटी की हाफ होती है, वो एक सी रहती है।
तो ये दिखा रहा है सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन और ये पूरी लाइन एक्स एक्सिस, और वाई दिखा रहा है हमारा वन अपॉन वी मैक्स, और ये वैल्यू है हाफ। तो हाफ वैल्यू यानी कि वो हमारा के एम की वैल्यू, के एम मतलब वो सबस्ट्रेट का वो कॉन्सेंट्रेशन जिसमें वेलोसिटी जो होती है मैक्सिमम वेलोसिटी की आधी होती है, वो एक सी रहती है। मतलब ये लाइन सारी क्या करेंगी, क्रॉस करेंगी, cross, C for cross, C for competitive inhibition. तो किस किस्म का इनहिबिशन है, Competitive. जाहिर सा ऐसी बात है क्योंकि वेलोसिटी हमारी उतनी ही रहती है। क्यों रहेगी? क्योंकि ये हमारे जो हमने मॉलिक्यूल्स इसमें डाले हैं, बाहर से जो इनहिबिटर डाले हैं, ये इनहिबिटर का से ऐसा जो है प्रतीत होता है कि हमारा सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया है। सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन ये टू है और ये थ्री है, ग्रीन लाइन तो नेगेटिव साइड में है, तो ऑटोमेटिकली ये क्या है, बढ़ गया है, ये क्या है, घट गया है। तो ये बढ़ गया है क्योंकि वो उनका भी स्ट्रक्चर वैसे ही होता है इनहिबिटर्स का जैसा कि सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल्स का होता है, पर V की वैल्यू वही रहती है। So there is a cross in this case, indicates the competitive inhibition. In the case of non competitive, non competitive के केस में क्या आता है, इनहिबिटर जो आता है, आ, ये रेड वाला इनहिबिटर, ये कोई दूसरी साइट, दूसरी एलोस्टेरिक साइट में, दूसरी साइट में लगता है, उस साइट में नहीं, उसका शेप एक सा नहीं होता है, कुछ दूसरा शेप होता है, और वो एंजाइम में कोई दूसरी जगह पर ही, दूसरे रिसेप्टर पे, दूसरी साइट पे वो है लगता है वहाँ पे, और यहाँ पे सबस्ट्रेट जो है वो अलग तरफ होता है। तो ये एंजाइम किसके साथ कॉम्प्लेक्स हो गई, इनहिबिटर के साथ, और इधर आ गया सबस्ट्रेट। तो हमारा कॉम्प्लेक्स बन जाएगा किसका, एंजाइम्स, इनहिबिटर और सबस्ट्रेट। लेकिन इसकी वजह से क्या होता है, नॉन Competitive में कंपटीशन तो नहीं हो रहा है, लेकिन ये कन्फर्मेशनल चेंज, यहाँ पहले इस तरह का शेप था हमारे एंजाइम का, अब ये शेप जो है डिफॉर्म हो गया है। इसकी वजह से, डिफॉर्म होने की वजह से अब एंजाइम, सबस्ट्रेट और इनहिबिटर कॉम्प्लेक्स जो होगा वो आपके प्रोडक्ट इस वजह से नहीं बना पाएगा। लेकिन ये इनहिबिशन कैसा है, नॉन Competitive है। और ये इसके एग्जांपल्स जैसे उसमें हमारे सल्फोनामाइड थे, इसमें देखिए इबुप्रोफेन है, एड्रोसिल है, ये सारे एंटी फंगल Drugs है, ये सारे एग्जांपल्स जो है नॉन Competitive इनहिबिटर्स के हैं। अब इस केस में जो हमारा Lineweaver Burk Plot आता है वो कैसा आता है, वो इस तरह से आता है। ये हमारा विदाउट इनहिबिटर है और ये है, ये मतलब सबस्ट्रेट है विदाउट इनहिबिटर, और ये इनहिबिटर जैसे जैसे हम ऐड करते हैं ऊपर तो ये इस किस्म का ग्राफ आता है ऐसा कि इसमें हम देख रहे हैं सबस्ट्रेट का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो तो अनअफेक्टेड है, लेकिन जो रेट है वो वी मैक्स जो है वो लगातार क्या होता है, घटता चला जा रहा है, डिक्रीज होता चला जा रहा है, वी मैक्स वो रिड्यूस हो रही है वो वैल्यू, और ये सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन जो है वो वही रहता है, क्योंकि ये एक दूसरी साइड में रहता है सबस्ट्रेट, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन जो है उसमें फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इनहिबिटर अलग साइट में इसमें जो है इम्पैक्ट करता है और सबस्ट्रेट अलग साइड में। अब ये है अनकम्पिटिटिव। अनकम्पिटिटिव में भी इनहिबिटर, सबस्ट्रेट और एंजाइम कॉम्प्लेक्स बनता है, लेकिन इसमें कन्फर्मेशनल चेंजेस नहीं आते हैं, तो इस वजह से हमारा दोनों ही घटेगा, वी मैक्स भी घटेगा और साथ में सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन वो भी घटेगा। Inhibitor will only bind to an enzyme substrate complex. It does not compete with the substrate for the binding. Consequently, both K M and V max, they, these values decrease. Camptoth, uh, camptothecin uh, for cancer treatment and medicines for treatment of AIDS, they work on the principle of uncompetitive inhibitors. इसका जो ग्राफ आता है ये पैरेलल ऐसा आता है, नो इनहिबिटर और यहाँ पे हमारे इनहिबिटर्स ऐड करें, और जैसा आप कि आप देख रहे हैं ये वन अपॉन we है, ये वन अपॉन एस है, तो दोनों ही वैल्यूज़ क्या है वो घट रही हैं, वन अपॉन we की भी और ये भी। याद कैसे करें इसको? अनकॉम्पिटिटिव, देखिए ये दोनों लाइंस हैं, ये यू की ये पैरेलल है, यहाँ भी देखिए ये लाइन इस तरह से अगर आप जोड़ें तो ये दोनों लाइंस भी क्या हैं, ये पैरेलल है, uncompetitive. So uncompetitive in Lineweaver Burk plot they are parallel lines, whereas in the case of non-competitive they are neither parallel nor are they crossed. ना वो क्रॉस करी होती हैं, क्रॉस करती हैं किसमें, Competitive में, पैरेलल रहती हैं किसमें, हमारे अनकॉम्पिटिटिव में, यू की तरह उसमें यू जैसा पैरेलल होता है। और इसमें जब यह ना ये हमारी पैरेलल रहें ना ये हमारी क्रॉस रहें, बल्कि एक ही पॉइंट पे कन्वर्ज करें, तो इसको कहेंगे हम non competitive inhibition. So these are some quick tips to know about the various types of inhibition of enzyme activity, very important from the point of view of the use of enzyme inhibitors as drugs. So they can be reversible, they can be irreversible. Irreversible तब होते हैं जब वो covalently bonded होते हैं, जैसा कि कुछ एक warfare, chemical warfare में जो यूज़ करे जाते हैं substances उसमें, या कुछ एक ऐसे हमारे fertilizers होते हैं ऑर्गेनोफॉस्फेट, जो कि एंजाइम काइमोट्रिप्सिन के साथ ये कोवैलेंटली बॉन्ड हो गए उस साइट में, एंजाइम है काइमोट्रिप्सिन उसके साथ कोवैलेंटली बॉन्डिंग हो गई उनकी, तो इरिवर्सिबल होती है। Reversible, competitive, uncompetitive and non competitive. Non competitive के केस में जो हमारा ग्राफ आता है वो कैसा आता है, it is neither crossed, competitive में क्रॉस्ड ग्राफ आता है, नाइदर पैरेलल, अनकॉम्पिटिटिव में पैरेलल ग्राफ आता है। तो ये दोनों में से एक भी नहीं होता। कंपेयर किससे करना होता है, इसके साथ। एक ये लाइन है और मान लीजिए इसके साथ एक लाइन यहाँ से और ड्रॉप हो रही है जब इनहिबिटर डाला और वो क्रॉस करती है, तो इसका मतलब वो जो है उसका इसके साथ वो किस तरह का रिलेशन है, वो किस तरह का इनहिबिटर है, वो इनहिबिटर अगर क्रॉस कर रहा है यहाँ, इसका मतलब वो Competitive इनहिबिटर है।
और मान लीजिए ये लाइन है, इसके साथ इनहिबिटर जब डाला है एक और पैरेलल लाइन वाला ग्राफ बनता है, तो इसका मतलब वो कैसा हमारा इनहिबिशन है, वो इनहिबिशन है हमारा अनकॉम्पिटिटिव। और जब इस तरह से एक ही पॉइंट पे कन्वर्ज होते हैं, एक ही पॉइंट पे जाकर जुड़ जाते हैं सारे सारे लाइन, मतलब ये हमारा इनहिबिटर की एब्सेंस में और ये इनहिबिटर की प्रेजेंस में, तो इस किस्म का जो इनहिबिशन होता है वो कैसा होता है, non competitive. Thank you.